Hello friends, welcome back to my YouTube channel Study@rt Hub. So friends, आज डिस्कस करने वाली हूँ काफ़ी इंपॉर्टेंट art मूवमेंट के बारे में, भारतीय कलाकार समूह मीन्स कोलकाता ग्रुप। ठीक है, ये स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी, अगर आप चैनल पर न्यू हैं so please like subscribe and share ज़रूर कर दीजिएगा, और जो मेरे व्यूवर्स हैं वो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दिया करें, जिससे वीडियो आगे तक शेयर हो जाए। चलिए स्टार्ट करते हैं भारतीय कलाकार समूह के बारे में। भारतीय कलाकार समूह means Kolkata group. Kolkata group also called as group 43। 43 के नेम से भी कोलकाता ग्रुप को जाना जाता है। क्वेश्चन है, कोलकाता ग्रुप 43 की स्थापना कब हुई थी? 1943 में कोलकाता में। जस्ट because 1943 के टाइम ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग इसे कोलकाता ग्रुप 43 के नेम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट लाइन है, कोलकाता ग्रुप 43 की पहली प्रदर्शनी कब व कहाँ आयोजित की गई थी? फर्स्ट एग्जीबिशन हुई थी 1944 में मुंबई में। कोलकाता ग्रुप, कोलकाता ग्रुप के संस्थापक सदस्य कौन थे? प्रदोष दास गुप्ता थे। संस्थापक सदस्य प्रदोष दास गुप्ता। ग्रुप 43 की स्थापना प्रदोष दास गुप्ता ने कहाँ की थी? मुंबई में किए थे। कोलकाता ग्रुप 43 में प्रमुख कलाकार सदस्य कितने थे? टोटल 8 आर्टिस्ट थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, कितने आर्टिस्ट थे? तो टोटल 8 आर्टिस्ट थे। कोलकाता ग्रुप 43 की दूसरी एग्जीबिशन कब हुई थी? 1945 मुंबई में। पहली जो कोलकाता ग्रुप में टोटल 3 एग्जीबिशंस हुए थे। 3 एग्जीबिशन 1944 मुंबई में नहीं, कोलकाता में हुई थी। सेकंड 1945 मुंबई। कोलकाता समूह और प्रगतिशील कलाकारों के समूह पैक ग्रुप सामुदायिक रूप से इसकी एग्जीबिशन हुई थी 1950 में मुंबई में। 1950 में मुंबई में पैक ग्रुप के साथ हुई थी। देश का पहला आधुनिक कलाकारों का समूह कौन सा था? कोलकाता ग्रुप 43। ठीक है, कोलकाता ग्रुप 43 था देश का पहला आधुनिक कलाकारों का समूह। प्रमुख कलाकार देख लीजिए, प्रमुख आर्टिस्ट हैं प्रदोष दास गुप्ता, गोपाल घोष, निरोध मजुमदार, हेमंत मिश्र, परितोष सेन, रतिन मिश्रा, प्राण कृष्ण पाल, कमलदास गुप्ता। कमला दास गुप्ता चाहे तो इसको स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिस्ट है। पूछ लेता है कि कौन से art मूवमेंट के कौन से आर्टिस्ट हैं। नेक्स्ट है रतिन मिश्रा, प्राण कृष्ण पाल, कमला दास गुप्ता, शुभा टैगोर, गोवर्धन सेन, कल्याण सेन, सुनील माधव सेन और गोवर्धन ऐश। गोवर्धन ऐश हैं। Pradosh Das Gupta founder of Kolkata group, 1912 में बॉर्न हुए, नाइनटीन ट्वेंटी, 1991 में इनका डेथ टाइम रहा है। प्रदोष दास गुप्ता का जन्म कब व कहाँ हुआ था? 1912 ढाका बांग्लादेश में हुआ था, पूर्वी बंगाल। प्रदोष दास गुप्ता प्रमुख रूप से किस लिए प्रसिद्ध थे?
संगत राश के लिए प्रसिद्ध रहे हैं। प्रदोष दास गुप्ता मूर्तिकारी के अलावा और क्या करते थे? तो इन्होंने पेंटिंग्स भी की है, चित्रकारी भी। मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता किस वर्ष आधुनिक कला दीर्घा न्यू दिल्ली के क्यूरेटर बने थे? 1957 में। पश्चिम बंगाल सरकार ने कब प्रदोष दास गुप्ता को अवनींद्रनाथ टैगोर अवार्ड से इनको सम्मानित किए थे? 1982 में। प्रदोष दास गुप्ता ने चित्रकला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त किए थे? कोलकाता से चित्रकला की शिक्षा अपनी एजुकेशन लिए थे कोलकाता आर्ट्स कॉलेज से। प्रसिद्ध संगतराज प्रदोष दास गुप्ता राष्ट्रीय ललित कला एकेडमी न्यू दिल्ली के सदस्य फेलो कब बने थे? 1982 में। Government college of arts and craft Chennai से आपने किसका प्रशिक्षण प्राप्त किए थे? तो मूर्तिकला की एजुकेशन लिए थे। प्रदोष दास गुप्ता ने 1940 में अपना स्टूडियो कहाँ पर स्थापित किए थे? कोलकाता में अपना स्टूडियो स्थापित किए थे प्रदोष दास गुप्ता। ग्रुप 43 के सदस्य कौन है? देखिए, ग्रुप 43 या कोलकाता ग्रुप, ये सेम ग्रुप है, प्रदोष दास गुप्ता इसके फाउंडर हैं। प्रदोष दास गुप्ता ने कला ग्रुप 43 कलाकार समूह की स्थापना कहाँ पर किए थे? कोलकाता में 1943 में। प्रदोष दास गुप्ता ने कब से कहाँ तक आधुनिक कला दीर्घा न्यू दिल्ली के क्यूरेटर अध्यक्ष के रूप में रहकर अपनी सेवाएं दी थी 1957 टू 70 तक। प्रदोष दास गुप्ता ने मद्रास आर्ट्स कॉलेज में मूर्तिकला का डिप्लोमा 1930, 1934 टू 37 में किसके सानिध्य में मिलकर पूरा किए थे? देवी प्रसाद रॉय चौधरी के सानिध्य में मिलकर। ठीक, इनके स्टूडेंट रहे हैं, मतलब ये देवी प्रसाद रॉय चौधरी के स्टूडेंट थे प्रदोष दास गुप्ता। प्रदोष दास गुप्ता को royal society of arts London का फेलो कब चुना गया था? 1955 में प्रदोष दास गुप्ता को सोसाइटी ऑफ आर्ट्स लंदन का फेलो चुना गया था। प्रदोष दास गुप्ता की पत्नी का नाम क्या था? उनकी पत्नी का नाम था Kamala Das Gupta. He was also the member of Kolkata group. ये भी मेंबर ही रही है कोलकाता ग्रुप की। नेक्स्ट लाइन है, प्रदोष दास गुप्ता ने मूर्तिकारी के लिए प्रमुख रूप से किस टेक्निक का प्रयोग की थी? कांस्य ढलाई, ब्रॉन्ज कास्टिंग। नेक्स्ट लाइन है, कांस्य ढलाई मूर्तिकला टेक्निक को और किस नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लॉस्ट वैक्स टेक्निक, सीरा पेरदू, लाछा लोप पद्धति और मोम कास्टिंग। लेकिन मैं आप लोगों को ऑप्शनल बताऊंगी कि सिर्फ आप लॉस्ट वैक्स टेक्निक याद रखिए, क्योंकि इतना सारा याद करेंगे कंफ्यूजन क्रिएट होगा। वैसे तो जिसे याद है वो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन शॉर्ट में मैं ये बता रही हूँ कि लॉस्ट वैक्स टेक्निक इंग्लिश में हमेशा एग्जाम में आएगा। ये सारे हिंदी वर्जन चेंज हो सकते हैं, कभी सिरा परदू दे दिया, कभी लाछा लोप दे दिया, कभी मोम कास्टिंग दे दिया, लेकिन इंग्लिश में कभी चेंज नहीं होगा। लॉस्ट वैक्स प्रोसेस ही आएंगे। लॉस्ट वैक्स प्रोसेस से क्या करते हैं? कांस्य ढलाई करते हैं।
ठीक, नेक्स्ट लाइन है प्रदोष दास गुप्ता के मूर्ति शिल्प की पहली एकल प्रदर्शनी में first solo exhibition. First solo exhibition कहाँ आयोजित की गई थी? 1945 कोलकाता में। प्रदोष दास गुप्ता को कला के क्षेत्र में प्रसिद्धि मिली, मूर्ति कला के क्षेत्र में इन्हें प्रसिद्धि मिली थी। नेक्स्ट लाइन है प्रदोष दास गुप्ता ने कोलकाता में किसके सानिध्य में रहकर मूर्तिकारी सीखी थे? हिरमन रॉय चौधरी से। इन्होंने मूर्तिकारी सीखी, प्रदोष दास गुप्ता के टीचर हैं स्कल्प्टर के हिरमन रॉय चौधरी और देवी प्रसाद रॉय चौधरी से भी इन्होंने सीखी है। प्रदोष दास गुप्ता किस पश्चिमी मूर्तिकार पश्चिमी मूर्तिकार से प्रभावित थे? ये इन्फ्लुएंस थे हेनरी मूर से। प्रदोष दास गुप्ता ने प्रसिद्ध मूर्ति शिल्प श्रृंखला एग सीरीज, एग सीरीज बहुत फेमस है, अंडा श्रृंखला कहते हैं, किस माध्यम में बनाए थे? कांस्य या ब्रॉन्ज मेटल में। मूर्तिकार प्रदोष दास गुप्ता की पत्नी कमला दास गुप्ता किस कलाकार समूह के सदस्य थी? ग्रुप 43 मीन्स कोलकाता ग्रुप की कमला दास गुप्ता इनकी वाइफ थी प्रदोष दास गुप्ता की, वो भी कोलकाता ग्रुप की मेंबर रही हैं। प्रसिद्ध संगत राज प्रदोष दास गुप्ता का निधन कहाँ हुआ था? 1991 में इनका निधन हुआ था। इनकी प्रमुख मूर्ति शिल्प है एग सीरीज, अंडा श्रृंखला कहते हैं, ब्रॉन्ज और कांस्य में इन्होंने बनाए हैं। नेक्स्ट है मूर्ति शिल्प women with basket, women with basket bronze में बनाए हैं। फॉलन वुमेन ब्रॉन्ज में, सन वार्शिप ब्रॉन्ज में, हालवेश ब्रॉन्ज में, थ्री ग्रासेस ब्रॉन्ज में बनाए हैं, ब्राइड ब्रॉन्ज में बनाए, एक ब्राइड भी ब्रॉन्ज में इन्होंने बनाए। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा न्यू दिल्ली में एग्जिबिट है। एक फैमिली भी ब्रॉन्ज में बनाए हैं, एक डांस भी इन्होंने ब्रॉन्ज में बनाया है। Remorse on an egg marble में, मार्बल वाला याद रखिएगा। इन बांडेज भी ब्रॉन्ज में बनाया गया है, ये भी नगमा में एग्जिबिट है। और ट्विस्ट फॉर्म ब्रॉन्ज में बनाया गया। Broken idols bronze, mother and child recycling, recycling भी इन्होंने ब्रॉन्ज में बनाया है। नेक्स्ट है क्वीन रिसाइकलिंग 1990 ब्रॉन्ज में बनाया गया है। हेड एंड टोर्सो ब्रॉन्ज में बनाया गया है। कॉइन्स भी ब्रॉन्ज में बनाया गया है। जय हिंद, कॉन्डोलेंस, ये सब बहुत फेमस है, सब ब्रॉन्ज में। ट्यून्स, ये जय हिंद, कॉन्डोलेंस, ट्यून्स आया हुआ है एग्जाम में। माँ की गोद में सीमेंट में बनाया, फर्स्ट बॉर्न बहुत इंपॉर्टेंट है, सीमेंट में बनाया गया। पिकिंग लाइंस बहुत इंपॉर्टेंट है, सीमेंट में बनाया गया। शोक प्लास्टर में बनाया गया। कुछ स्कल्प्टर मोस्ट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिस्ट है गोपाल घोष। गोपाल घोष ये भी आज मेंबर रहे हैं group 43 means Kolkata group. Time duration है 1913 में ये बॉर्न हुए और 1980 में इनका मृत्यु हो गया था। गोपाल घोष का जन्म कब व कहाँ हुआ था? गोपाल घोष का जन्म हुआ था 1930 कोलकाता, 1913 कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। कलाकार गोपाल घोष का संबंध किस कलाकार समूह से रहा था? कोलकाता ग्रुप से। कोलकाता।
कोलकाता ग्रुप 43 का बोहेमियन कलाकार कौन था? बोहेमियन कलाकार थे गोपाल घोष। गोपाल घोष ने वर्ष 1935 ईस्वी में चित्रकला डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किए थे? जयपुर आर्ट्स कॉलेज से। जयपुर आर्ट्स कॉलेज में गोपाल घोष ने चित्रकला की शिक्षा किससे प्राप्त की थी? शैलेंद्रनाथ डे से। शैलेंद्रनाथ डे से। शैलेंद्रनाथ डे इनके टीचर थे गोपाल घोष के। जयपुर आर्ट्स कॉलेज से गोपाल घोष ने शैलेंद्रनाथ डे से चित्रकला की शिक्षा प्राप्त की और शैलेंद्रनाथ डे के टीचर हैं अवनींद्रनाथ टैगोर। अवनींद्रनाथ टैगोर के ही स्टूडेंट है Shailendranath Dey. Kolkata art college में, सॉरी कोलकाता कह रही हूँ, जयपुर art कॉलेज में इनसे पहले 1924 के टाइम ड्यूरेशन में यहाँ पे टीचर थे असित कुमार हल्दर। असित कुमार हल्दर भी इनके अवनींद्रनाथ टैगोर के ही स्टूडेंट हैं, यहाँ पे टीचर थे। फिर ये चले गए थे लखनऊ कला विद्यालय में 1925 से लेकर 45 तक वहाँ पे टीचर रहे थे। और यहीं पर जब ये यहाँ से चले गए थे जयपुर आर्ट्स कॉलेज से, तो वहाँ पर शैलेंद्रनाथ डे ने ज्वाइन कर लिया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। भारत में आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता कौन माने जाते हैं? गोपाल घोष। ध्यान रखिएगा, आधुनिक लैंडस्केप पेंटिंग के जन्मदाता हैं गोपाल घोष, कोलकाता ग्रुप के member. Gopal Ghosh Indian Society of Oriental Arts Kolkata में कब से कब तक कला शिक्षा शिक्षक रहते हैं? कला शिक्षक रहते हैं Indian Society of Oriental Art में 1942 1945, पाँच साल तक टोटल। गोपाल घोष कोलकाता ग्रुप 43 के सदस्य कब बने? 1943 में बने, 1943 में। गोपाल घोष ने चित्रकला की शिक्षा किससे प्राप्त किए थे? शैलेंद्रनाथ डे से इन्होंने पेंटिंग के एजुकेशन लिए। गोपाल घोष को किस कलाकार के रूप में ख्याति प्राप्त हुई थी? दृश्य कला में, लैंडस्केप में, लैंडस्केप आर्टिस्ट रहे हैं। आधुनिक दृश्य चित्रकार गोपाल घोष का निधन कब हुआ था? 1980 में। प्रमुख चित्र है चांदनी रात, like moonlight, a village near Mussoorie, tempera technique, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा न्यू दिल्ली में एग्जिबिट है, डॉन टेम्परा टेक्निक में बनाए, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा। देखिए चांदनी रात में इनकी बहुत फेमस है। A near a village near Mussoorie काफ़ी एग्जाम्स में आया हुआ क्वेश्चन है। डॉन भी याद रखिएगा और बस चार ही तीन पेंटिंग है, तीनों अच्छे से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आर्टिस्ट है कोलकाता ग्रुप के ही मेंबर निरोध मजुमदार। निरोध मजुमदार का जन्म हुआ था 1916 में और 1982 में इनकी मृत्यु हुई थी। निरो, निरोध मजुमदार का जन्म कब और कहाँ हुआ था? 1916 कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। निरोध मजुमदार का संबंध किस कलाकार से था? किस कलाकार समूह से रहा है? किस ग्रुप से? कोलकाता ग्रुप, ग्रुप 43 से रहा है। निरोध मजुमदार कैसे कलाकार थे? आधुनिक कलाकार थे।
प्रसिद्ध उपन्यासकार कमल कुमार मजूमदार किस भारतीय कलाकार के बड़े भाई थे? देखिए, कमल कुमार मजूमदार जो थे वो निरोध मजूमदार के बड़े भाई थे। निरोध मजूमदार ने चित्रकला शिक्षा किसके सानिध्य में रहकर प्राप्त किए थे? अवनींद्रनाथ टैगोर के ही स्टूडेंट हैं निरोध मजूमदार। निरोध मजूमदार की पहली एकल प्रदर्शनी first solo exhibition, first solo exhibition कब हुई थी? 1944 में कोलकाता में हुई थी। पूछा जा रहा है कब और कहाँ हुई थी? 1944 में कोलकाता में हुई थी। निरोध मजूमदार कोलकाता ग्रुप 43 में शामिल, कब शामिल हुए थे? 1943 में। निरोध मजूमदार ने उत्कीर्ण मीन्स इंग्रेविंग में इन्होंने इंग्रेविंग विधा प्रशिक्षण किसके, किससे प्राप्त किए थे? आंद्रे लाहोत से, आंद्रे लाहोत से। प्रसिद्ध चित्रकार व कला शिक्षका शानू, शानू लाहिड़ी किस किस भारतीय चित्रकार की बहन थी? शानू लाहिड़ी इनकी सिस्टर रही हैं निरोध मजूमदार की। और शानी, शानू लाहिड़ी भी एक भारतीय चित्रकार की बहन थी और थी क्या? प्रसिद्ध चित्रकार व कला शिक्षक थी। प्रसिद्ध चित्रकार और कला शिक्षक थी शानू लाहिड़ी। निरोध मजूमदार का संबंध कहाँ से रहा? कोलकाता से रहा। किस भारतीय चित्रकार को कोलकाता में निरोध चौधरी के नाम से जाना जाता था? निरोध चौधरी के नाम से निरोध मजूमदार को जाना जाता था। किस भारतीय चित्रकार ने अपने चित्रों में देवनागरी लिपि का प्रयोग किए थे? निरोध मजूमदार ने अपनी पेंटिंग्स में देवनागरी लिपि का यूज किए। निरोध मजूमदार की पहली, एक सेकंड, ये लाइन से पहले मैं ये क्लियर करूंगी, देवनागरी लिपि का यूज किए थे निरोध मजूमदार। और टोटल मौर्य डायनेस्टी में फोर, फोर लिपि, जिसमें है ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी लिपि, ब्राह्मी ग्रीक, खरोष्टी, खरोष्टी, ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और आरमाइक, आरमाइक। टोटल चार लिपि मिली है मौर्य डायनेस्टी में। और अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप ने, प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप सबसे पहले बार लिपि को अठारह सौ सैंतीस में इन्होंने पढ़ा था। और देवनागरी लिपि भी भारत की ही लिपि है, इसलिए लिपि के बारे में डिस्कस कर लिए क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस आते हैं। ब्राह्मी लिपि वो भी भारत की और देवनागरी लिपि भी। निरोध मजूमदार ने अपनी चित्रकला, भारतीय चित्रकार ने अपने चित्रों में इसका यूज किए थे, अपनी पेंटिंग्स में। निरोध मजूमदार की पहली विदेशी प्रदर्शनी, इनकी फर्स्ट यूरोपियन एग्जीबिशन कब और कहाँ हुई थी? 1951 में पेरिस में। इनकी 1951 में पेरिस में हुई थी और 1930 में पेरिस में हुई थी रविन्द्रनाथ टैगोर की फर्स्ट एग्जीबिशन। निरोध मजूमदार ने अपनी चित्रकला शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? Indian Society of Oriental Arts Kolkata से।
निरोध मजुमदार ने उत्कीर्ण मीन्स इंग्रेविंग, इंग्रेविंग की विधा का प्रशिक्षण कहाँ से जारी किए थे? जाकर लिया इन्होंने पेरिस से। निरोध मजुमदार थे एक नियोतांत्रिक आर्टिस्ट भी रहे हैं, ध्यान रखिएगा नियोतांत्रिक art में भी इन्होंने काम किया है। बेसिकली नियोतांत्रिक art एक भारत की अपनी ऑन क्रिएशन है। यहाँ पर तंत्र मंत्र लाइक सिंबल्स वगैरह को कैप्चर करके पेंटिंग्स बनाई जाती हैं। कौन सा भारतीय कलाकार इंडिया हाउस लंदन की art गैलरी के क्यूरेटर पद पर भी रहे थे? निरोध मजुमदार रहे थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। निरोध मजुमदार इंडिया हाउस के लंदन के क्यूरेटर भी रहे थे। 1935 में Indian Society of Oriental Art Kolkata में निरोध मजुमदार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? नॉर्मन ब्लाउंट मेमोरियल पुरस्कार। निरोध मजुमदार ने अपनी चित्र निरोध मजुमदार ने अपनी चित्र श्रृंखला चुनी हुई प्रतिमा, चुनी हुई प्रतिमाएं मीन्स इमेज एक्नॉलेज 1957 में कहाँ प्रदर्शित किए थे? पेरिस में। निरोध मजुमदार का निधन कब हुआ था? 1982 में। प्रमुख चित्र हैं इनकी कुछ चुनी हुई प्रतिमाएं। 1957 में इन्होंने ये प्रतिमा बनाए हैं, कुछ चुनी हुई प्रतिमाएं काफी इंपॉर्टेंट है। प्रमुख चित्र है स्वर्ग जिसे हेवन कहते हैं, नेता का घाट कैनवस ऑयल ऑन कैनवस 1957 में बनाए थे, नगमा में एग्जिबिट है न्यू दिल्ली में। Purnima oil on canvas 1952, Ganga कागज पर रेखांकन 1977 to 78। Next artist Hemant Mishra. Hemant Mishra का जन्म कब व कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था 1917 आसाम में। ये भी कोलकाता ग्रुप के ही मेंबर हैं हेमंत मिश्र। कोलकाता ग्रुप 43 का वह कलाकार जो अति यथार्थवाद से काफी काफी प्रभावित थे। देखिए अति यथार्थवाद बेसिकली कहते हैं सरियलिज्म art मूवमेंट को। सरियलिज्म art मूवमेंट स्टार्ट हुआ था फ्रांस में। फ्रांस में 1924 से लेकर 1924 टू 20 1945 तक ये art मूवमेंट चला है। सरियलिज्म अति यथार्थवाद बेसिकली होता क्या है? ड्रीमी लाइफ, फैंटेसी को कैप्चर करना, वो लाइफ जो हमारे एक्चुअल लाइफ में ना हो, जो हम ड्रीम में एज्यूम करते हैं, ख्वाबों में देखते हैं, उस तरह की पेंटिंग्स यहाँ पर बनाई गई हैं। फॉर एग्जाम्पल के तौर पे आप सैल्वाडोर डाली की पेंटिंग देखिए, the persistence of memory, the burning giraffe और द मेल्टिंग वॉच। उसमें कभी किसी नॉन लिविंग थिंग में कोई कीड़े तो चलते नहीं है, उस पेंटिंग में दिखाया गया है लाइक इस तरह से वॉच बनाई गई है, वॉच मेल्ट हो रही है और उसमें चींटियाँ वगैरह एंड अच्छे से पूरे यहाँ पे एक्सप्लोर हो रही हैं। तो एक ऐसी क्रिएशन की गई है जो एक्चुअल लाइफ में नहीं होती है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अति यथार्थवादी कलाकार काफ़ी प्रभावित थे, इन्फ्लुएंस्ड रहे हैं, तो किससे रहे हैं?
कौन रहा है, कौन से ऐसे आर्टिस्ट हैं? हेमंत मिश्र रहे हैं, अति यथार्थवाद art मूवमेंट से काफी प्रभावित। हेमंत मिश्र प्रमुख रूप से किस लिए जाने जाते हैं? पेंटिंग के लिए। वह कलाकार जो भारतीय कला में अति यथार्थवादी, भारतीय कला में अति यथार्थवादी लाने में अग्रणी रहे हैं हेमंत मिश्र। आदमी, आम आदमी के लिए है, है ही नहीं समकालीन कला, ये कोटेशन है। आम आदमी के लिए है ही नहीं समकालीन कला, ये किसका कोटेशन है? समकालीन कला मीन्स Contemporary art की बात हो रही है। हेमंत मिश्र ने ये कोटेशन कहा है, आम आदमी के लिए है ही नहीं समकालीन कला। नेक्स्ट है, भारतीय कला में अति यथार्थवादी लाने वाले, लाने का श्रेय किस कलाकार में दिखाई देता है? हेमंत मिश्र। हेमंत मिश्र का प्रिय चित्रण माध्यम क्या रहा था? जल रंग। हेमंत मिश्र किस कलाकार समूह से संबंधित थे? कोलकाता ग्रुप 43 से। हेमंत मिश्र की कला पर किन पश्चिमी अति यथार्थवादी कलाकारों की कला का प्रभाव पड़ा? सैल्वाडोर डाली और मैक्स अर्नेस्ट का प्रभाव पड़ा। सैल्वाडोर डाली और मैक्स अर्नेस्ट काफ़ी फेमस आर्टिस्ट रहे हैं इसके सरलिज्म art मूवमेंट के। मैक्स अर्नेस्ट बेसिकली ये इग्र नाम का इनके पास एक पैरट हुआ करता था और मैक्स अर्नेस्ट उसका खोज किए थे फोर्टाज पद्धति का। 1925 में इन्होंने फोर्टाज पद्धति में नेचुरल हिस्ट्री पेंटिंग बनाई थी। नेक्स्ट प्रमुख चित्र देख लेते हैं हेमंत मिश्र के। Primitive air, verse on fire, echo on a song, persuading the feeding of God. Next artist है परितोष सेन। परितोष सेन भी कोलकाता ग्रुप के ही मेंबर हैं। 1980 में बॉर्न हुआ, 2008 में इनका डाइट प्लेस रहा है, डाइट टाइम रहा है। देख लेते हैं। प्रदोष दास गुप्ता का जन्म कब व कहाँ हुआ था? 1918 ईस्वी में ढाका, बांग्लादेश, पूर्वी बंगाल में, पूर्वी बंगाल में। परितोष सेन ने चित्रकला की शिक्षा कहाँ से प्राप्त की थी? इन्होंने अपनी पेंटिंग के एजुकेशन लिए थे government college of arts and craft Chennai से। परितोष सेन ने पेरिस जाकर किस फ्रांसीसी कलाकार से चित्रकला का प्रशिक्षण प्राप्त किए थे? आंद्रे लुहात से। परितोष सेन पेरिस में चित्रकला का प्रशिक्षण लेने कब गए थे? पेरिस में गए थे 1949 में। परितोष सेन का संबंध किस कलाकार समूह से रहा? कोलकाता ग्रुप से, कोलकाता ग्रुप के ही मेंबर हैं। 1949 में कला अध्यापक के लिए गए परितोष सेन की मुलाकात पेरिस में किस प्रसिद्ध पश्चिमी कलाकार से हुई थी? पैब्लो पिकासो से हुई थी।
परितोष सेन चित्रकारी के अलावा और किस लिए और किस कला में रुचि रखते थे? तो ये लेखन में रुचि रखते थे। परितोष सेन को मद्रास कला विद्यालय, मद्रास कला विद्यालय में किस कला शिक्षक का सानिध्य मिला? देवी प्रसाद रॉय चौधरी का। मद्रास कला विद्यालय में 1929 में देवी प्रसाद रॉय नियुक्त हुए थे as a teacher. Next line है, परितोष सेन ने अपने चित्रों में प्रथम एकल प्रदर्शनी का आयोजित किए। 1941 में इन्होंने फर्स्ट सोलो एग्जीबिशन लगाई थी 1941 में। परितोष सेन के भित्ति चित्रों पर किस पश्चिमी कलाकार की कला का प्रभाव परिलक्षित होता है? पॉल गॉगेन का। परितोष सेन को ललित कला रत्न सम्मान से कब सम्मानित किया गया था? 2004 में। जिंदा बहार किस भारतीय चित्रकार की आत्मकथा है? जिंदा बहार कोटेशन रहा है परितोष सेन का। परितोष सेन की पहली प्रदर्शनी कब व कहाँ आयोजित की गई थी? 1935 में कोलकाता में इनकी फर्स्ट एग्जीबिशन आयोजित की गई थी। इनके प्रमुख चित्र हैं gorilla, paper on charcoal, homage to Van Gogh बहुत फेमस है इनका, परितोष सेन का। Oil on acrylic sorry acrylic on canvas पर इन्होंने बनाया। पुत्र की मृत्यु पर विलाप करता Ravan, Ravan mourning the death of his son. Kali jacket में आत्मचित्र कैनवस पर एक्रेलिक में 2005 में बनाए। आफ्टर द साइक्लोन बहुत फेमस है इनका, after the cyclone, homage to Van Gogh, दोनों ऑयल ऑन कैनवस में बनाए हैं, oil sorry acrylic on canvas में बनाए हैं। संगीतज्ञ कैनवस पर एक्रेलिक में बनाए हैं। सरोद वादक, refugee, Holi, women eating bhutta, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जिस, जिसको इसको अंडरलाइन करिए वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, like homage to Van Gogh और after the cyclone, women eating bhutta, the Babu, नारियल बेचने वाला, नारियल बेचने वाला नेक्स्ट है, इन्होंने नारियल बेचने वाला बनाए थे 1966 में। द सारंगी प्लेयर्स कैनवस पर oil on canvas, man with hookah, board on canvas, through the lens mellow, women selling corn means भुट्टा बेच रही है एक women, women cutting a fish, mother and child, Malwa की महिलाएं, संथाल स्त्रियां। एक बार और देखिए डिस्कस कर लेते हैं। Most important painting homage to Van Gogh, after the cyclone, और नेक्स्ट है women selling corn, women eating bhutta, ये बहुत फेमस पेंटिंग है। नेक्स्ट आर्टिस्ट है रथिन मिश्रा। रथिन मिश्रा भी कोलकाता ग्रुप से बिलोंग करते हैं। रथिन मिश्रा का जन्म कब व कहाँ हुआ था? 1926 हावड़ा, पश्चिम बंगाल में। रथिन मिश्र ने कहाँ शिक्षण पद पर रहकर अपनी सेवाएं दी थी? दून स्कूल देहरादून में।
दून स्कूल देहरादून उत्तराखंड में। रथिन मिश्र ने चित्रकला का डिप्लोमा कहाँ से प्राप्त किए थे? कोलकाता आर्ट्स कॉलेज से। कोलकाता आर्ट्स कॉलेज से इन्होंने चित्रकला का डिप्लोमा प्राप्त किए। रथिन मिश्रा किस कलाकार समूह के अभिन्न अंग थे? कोलकाता ग्रुप 43 के अभिन्न अंग थे कलाकार समूह के। कोलकाता ग्रुप 43 कलाकार समूह का श्रेष्ठ रेखा चित्रांक चित्रकार किसे कहा जाता है? रे, श्रेष्ठ रेखा चित्रकार कहा जाता है रथिन मिश्रा को। रथिन मिश्रा का संबंध कहाँ से रहा था? कोलकाता से रहा था। कोलकाता ग्रुप मीन्स ग्रुप 43 का कौन सा कलाकार दून स्कूल सोसाइटी देहरादून में सदस्य रहे थे? रतिन मिश्रा। रतिन मिश्रा ने किस प्रसिद्ध चित्र श्रृंखला का सृजन कैनवस पर स्याही माध्यम से किए थे? कोलकाता की विरासत चित्र श्रृंखला। इनके प्रमुख चित्र श्रृंखला है कोलकाता की विरासत चित्र श्रृंखला कागज पर पेन व स्याही से बनाए थे रतिन मिश्र। इनके प्रमुख चित्र हैं संथाल नृत्य, ओपन एयर रेस्टोरेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ओपन एयर रेस्टोरेंट आया भी है ये एग्जाम में। Open air restaurant Rathin Mishra की है, ऑयल ऑयल कलर में इन्होंने बनाई है। राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा न्यू दिल्ली में एग्जिबिट है। संगीतज्ञ कैनवस पर एक्रेलिक 2005। कॉक फाइटिंग, देखिए कॉक फाइटिंग इन्होंने भी बनाई है और कॉक फाइटिंग बहुत फेमस है के के हैबर की। के के हैबर की बहुत फेमस है कॉक फाइटिंग। नेक्स्ट है कश्मीर की मुसीबतें, गुलदस्ता लिए लड़की, नारी और नागफनी।